हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे होंगे। तो आज का हमारा टॉपिक है B H U B S C nursing, B pharma, B O T और BPT 3rd round counselling की डेट आ चुकी है और अभी भी बहुत सारी सीटें खाली हुई हैं, क्योंकि सेकंड काउंसलिंग में बहुत कम बच्चे गए थे और उन्होंने एडमिशन भी नहीं लिया। तो मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि थर्ड काउंसलिंग भी हो सकती है अगर सीटें बची तो। थर्ड काउंसलिंग की डेट आ चुकी है। इसमें बीएससी नर्सिंग की भी सीटें अवेलेबल हैं, कुछ खाली हैं, प्लस इसमें B pharma की भी सीटें अभी खाली हैं। तो इसमें हम आपको बताएंगे rank by rank plus category wise category कितनी सीटें किस फील्ड में खाली हैं, किस कोर्स में खाली हैं। प्लस इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए, क्योंकि अगर वीडियो आपने एंड तक देख देखते रहना है जिससे कि आपको कोई भी जानकारी मिस ना हो, ये आपकी भविष्य का सवाल है। तो my name is Kishan kumar और आप देख रहे हैं Krishna Etawah YouTube channel. इस चैनल पर पहली बार वीडियो विजिट कर रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ रेड आइकन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे कि नर्सिंग, पैरामेडिकल एवं फार्मेसी या फिर नीट कोई भी प्रकार की जानकारी होगी तो सबसे पहले आपको इस चैनल पर मिलेगी, क्योंकि इसका उद्देश्य है सिर्फ हेल्प करना। तो इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए आपको सबसे पहले जानकारी पाने के लिए। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, कोई भी डाउट क्लियर करना हो, और अपने दोस्तों को भी जागरूक करें, इन्फॉर्म करें इस वीडियो के थ्रू, तो आपका थोड़ा फ़र्ज भी बनता है। तो चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको उत्तर प्रदेश स्टेट मेडिकल वो सॉरी उत्तर वो सॉरी बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी मतलब बी एच यू की Official website पर आ जाना है, जिसका आप लोगों को पता है जो कि एग्ज़ाम कराता है वो इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस संस्था, चिकित्सा विज्ञान संस्थान द्वारा का ये कनेक्ट किया था एंट्रेंस एग्ज़ाम, जो कि ऑनलाइन बेस पर आप लोगों ने दिया था। तो इसकी Official website पर, इस वेबसाइट पर आ जाना, अब ना कि आपको formzero वेबसाइट पर जाना। इस वेबसाइट की लिंक हम इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, जहाँ से आपके सामने इस प्रकार का फ्रंट में आपको आ जाना है। तो आपको यहाँ पर आ जाना है नीचे, तो यहाँ पर आपको न्यूज़ एवं नोटिस यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर यहाँ पर इस ऑप्शन पर आपको आना है। सबसे पहले न्यूज़ और नोटिस वाले ऑप्शन पर यहाँ पर लिखा होगा। तो सबसे पहले आपको वहाँ पर जब आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन आएगा तो यहाँ पर आपको मोर न्यूज़ पर क्लिक कर देना। जब मोर न्यूज़ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लिखा है round third counselling candidate are requested to attend the counselling for BSc nursing. जब आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो आपके सामने जो इसका नोटिफिकेशन है वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। क्योंकि मैंने डाउनलोड पहले कर रखा हूँ तो हम आपको डायरेक्ट अपनी डाउनलोडिंग लिस्ट में लेके चलता हूँ, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं। इस प्रकार का आपको सामने जो है वो सॉरी, तो ये हमने दूसरा निकाल दिया, हम अभी आपको दिखा रहे हैं।
थोड़ा वेट कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, थोड़ा कमेंट कर लीजिए थोड़ा, जिससे कि सपोर्ट मिलता है। तो यहाँ पर डाउनलोड मैं हालांकि कर ही लेता हूँ नया। तो यहाँ पर ये लिखा है Banaras Hindu University Institute of Medical Science BSc nursing B pharma Ayurveda BOT और BPT, ये सारे कोर्स बहुत अच्छे हैं, इससे हंड्रेड परसेंट जॉब के आपके चांसेस हैं। तो अब आपको बता दें थर्ड काउंसलिंग की डेट कब है, क्योंकि मेन इंपॉर्टेंट है डेट, तो वो है बाईस दिसंबर यानी दिन मंगलवार, थर्सडे, दिन मंगलवार है आपका। यहाँ पर जो यहाँ पर आपको अटेंड होना है वो lecturer theatre new lecturer theatre new में और I M institute of medical science B H U में आपको टाइमिंग है नौ बजे, सुबह नौ बजे अटेंड होना है। जिसमें bsc nursing की सीट हम आपको बता दें जनरल हो या ओबीसी या एससी, तो इनमें आपकी एक भी सीटें यहाँ पर खाली नहीं है। बट एसटी की अभी इसमें सीट खाली है। अगर एसटी से आप बिलोंग करते हैं तो आपकी सीट एक अभी खाली है, जिसमें आपकी ऑल ओवर जो मार्क्स हैं वो आपके कम से कम सैंतालीस होने चाहिए और जिसमें आपकी मेरिट नंबर है इकतीस से पचपन के बीच में आपकी होनी चाहिए और नंबर ऑफ़ कैंडिडेट पच्चीस, मतलब टोटल जो कैंडिडेट जाएंगे वो पच्चीस जाएंगे एक सीट के लिए। अब बात करते हैं B pharma की किसी कितनी सीटें बची हुई हैं। तो B pharma में इन्होंने जो जनरल की हैं टोटल पंद्रह सीटें बची हुई हैं, जिसमें आपके कट ऑफ मार्क्स अड़सठ बुलाया है उन्होंने। प्लस इसमें मेरिट लिस्ट में आपका नंबर होना चाहिए एक सौ सत्रह से लेकर चार सौ ग्यारह के बीच में। प्लस नंबर ऑफ कैंडिडेट जो जनरल कैंडिडेट टोटल बुलाए जाएंगे वो बुलाए जाएंगे दो सौ पचानवे, यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं दो सौ पचानवे बुलाए जाएंगे। प्लस ओबीसी की यहाँ पर आठ सीटें अभी भी खाली हैं B pharma की, जिसमें कट ऑफ आपके मार्क्स होने चाहिए साठ और आपकी मेरिट नंबर होना चाहिए वो दो सौ पचपन से लेकर पाँच सौ नौ तक होनी चाहिए। और जिसमें आपका नंबर ऑफ कैंडिडेट, जिसमें आपको ओबीसी के टोटल कैंडिडेट्स बुलाए जाएंगे वो बुलाए जाएंगे दो सौ पचपन। अब एससी की बात करें तो एससी में टोटल बची हैं सीटें छः और जिसमें कट ऑफ मार्क्स है छियालीस, प्लस जिसमें आपकी मेरिट नंबर पचपन से लेकर दो सौ तिरपन, दो सौ तिरपन के बीच में आपकी रैंक है तो आप वहाँ पर जाएं। प्लस एक सौ निन्यानवे। और क्या क्या डॉक्यूमेंट्स ले जाना उसकी वीडियो भी मैंने अपलोड कर दी है कि हमारे चैनल पर जाकर वो भी वीडियो आप लोग देख सकते हैं, क्योंकि मैं पिछला पहले ही वीडियो बना चुका हूँ फर्स्ट काउंसलिंग के वक्त ही। अगर आप एसटी से हैं तो तीन सीटें आपकी B pharma में अवेलेबल हैं, जिसमें टोटल मार्क्स होने चाहिए चालीस और जिसमें मेरिट नंबर है वो आपकी छब्बीस से लेकर अड़सठ के बीच में होने चाहिए और इसके नंबर ऑफ कैंडिडेट टोटल तैंतालीस कैंडिडेट बुलाए जाएंगे एसटी के। अब आएंगे बी BOT, तो बैचलर ऑफ ऑप्टोमेट्री, ये एक आई स्टडी ऑफ आई से रिलेटेड, ये भी बहुत अच्छा ऑप्शन है। ये साढ़े तीन साल का कोर्स होता है, इसमें आपका करियर सेट है और कम से कम आपकी स्टार्टिंग सैलरी पच्चीस हज़ार से स्टार्टिंग होती है। ये भी कोर्स आप अपने कर सकते हैं, तो ये भी कोर्स आपके लिए बेस्ट है। तो इसमें जनरल की सीटें बात करें तो दस सीटें हैं और जिसमें कट ऑफ मार्क्स सड़सठ होने चाहिए और जिसमें टोटल मेरिट है, मेरिट नंबर है वो एक सौ नौ से लेकर चार सौ अट्ठाईस के बीच में होने चाहिए। यहाँ पर अपनी मेरिट यहाँ पर देख सकते हैं, ये मेरिट है, ये मेरिट, ये मेरिट, ये मेरिट। आप अपने घर पे आराम से अच्छे से ये नोटिस डाउनलोड करके पढ़ लेना इस वीडियो के थ्रू मैंने जितना ही बताया है तो उसमें, क्योंकि आपका एक साल बर्बाद हो जाएगा अगर आपने एडमिशन नहीं लिया, क्योंकि इसकी बहुत कम फीस है इसमें टोटल। आप फीस के बारे में जानना है तो उसकी भी वीडियो मैंने अपलोड कर दी गई है, तो वो भी आपको जानकारी मिल जाएगी। तो Krishna Etawah you tube channel पर आपको सबसे पहले जानकारी अवेलेबल मिलती है। तो ऐसे नोटिस और कोई भी नोटिस इससे पहले आएगा या फिर इसके बाद कोई भी जानकारी आएगी तो सबसे पहले आपको मिलेगी, या फिर दो हज़ार इक्कीस में फॉर्म आएंगे उसकी भी जानकारी आपको दे दी जाएगी। Krishna Etawah you tube channel पर ट्वेंटी फोर सेवन आवर्स हमेशा आपके लिए तत्पर हैं सेवा के लिए। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करते रहना जिससे कि हमें सपोर्ट मिले, और लाइक करें वीडियो को जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है कि हमारे बच्चे बहुत सारे वीडियो देखते हैं। तो thanks for watching, please subscribe my YouTube channel. तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।